सेवा जोहार साथियों, गोंडी भाषा सीखें चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में 25 से भी ज़्यादा गोंडी के शब्दार्थ आपको बताऊंगा। साथियों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला हिंदी का शब्द है धूप, जिसे गोंडी भाषा में अद्दी कहते हैं। अगला हिंदी का शब्द है सूरज, जिसे गोंडी भाषा में ओड़द कहते हैं। अगला हिंदी का शब्द है छाँव, जिसे गोंडी भाषा में धड़मी कहते हैं। हमारा अगला हिंदी का शब्द है खेत, जिसे गोंडी भाषा में नेल या फिर दिप्पा कहते हैं। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है गर्मी का मौसम, जिसे गोंडी भाषा में डोकल कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। हमारा अगला हिंदी का शब्द है हल, जिससे खेत की जुताई की जाती है, उसे गोंडी भाषा में नांगेल या फिर नांगल कहते हैं। अगला हिंदी का शब्द है हवा, जिसे गोंडी भाषा में वड़ी कहा जाता है। इसी तरह आग, आग को गोंडी भाषा में किस बोलते हैं। अगला शब्द है पानी, जिसे गोंडी भाषा में येर बोला जाता है। हमारा अगला हिंदी का शब्द है राख, जिसे गोंडी भाषा में नीर बोला जाता है। अगला हिंदी का शब्द है पसीना, जिसे गोंडी भाषा में येपुर कहा जाता है। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है मूत्र या फिर यूरिन, जिसे गोंडी भाषा में उड़कुल कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। अगला हिंदी का शब्द है थूक या फिर लार, जिसे गोंडी भाषा में उस्कुल कहा जाता है। अगला हिंदी का शब्द है रस्सी, जिसे गोंडी भाषा में नोड़े कहा जाता है। हमारा अगला हिंदी का शब्द है काला रंग, जिसे गोंडी भाषा में कारियाल कहा जाता है।
इसी तरह सफ़ेद रंग, जिसे गोंडी भाषा में पंडरी या फिर पांडरी कहा जाता है। इसी तरह पीला रंग, जिसे गोंडी भाषा में कमकल कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, हरे रंग को गोंडी भाषा में हिवरो कहा जाता है। हमारा अगला हिंदी का शब्द है मिट्टी, जिसे गोंडी भाषा में तोड़ी कहा जाता है। इसी तरह घर या फिर होम, जिसे गोंडी भाषा में रोन या फिर लोन कहा जाता है। अगला शब्द है गाल या फिर चिक्स, जिसे गोंडी भाषा में कवरी या फिर कोवरी कहा जाता है। इसी तरह हमारा अगला हिंदी का शब्द है रोशनी या फिर लाइट, जिसे गोंडी भाषा में वेड़ची कहते हैं। इसी तरह अगला हिंदी का शब्द है अंधेरा या फिर डार्क, जिसे गोंडी भाषा में सिकाटी कहते हैं। हमारा अगला हिंदी का शब्द है रात, जिसे गोंडी भाषा में नरका कहा जाता है। सुबह को गोंडी भाषा में सकड़े या फिर सकड़ या फिर सकर, इस तरह से अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग कहा जाता है। हमारा अगला हिंदी का शब्द है शाम या फिर इवनिंग, जिसे गोंडी भाषा में नुलपे कहा जाता है। इसी तरह दोपहर को गोंडी भाषा में धुपाड़ या फिर धुपाड़े या फिर मरिया, इस तरह से कहा जाता है। हमारा अगला हिंदी का शब्द है बैम्बू ट्री या फिर बांस, जिसे गोंडी भाषा में वदुड़ या फिर वदुर कहा जाता है। इसी तरह पेड़ या फिर ट्री, जिसे गोंडी भाषा में मड़ा या फिर मर्रा, इस तरह से कहते हैं। साथियों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी के सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही कमेंट करके आप अपने ओपिनियन मुझे साझा कर सकते हैं और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलता हूं आप सभी से एक और नए वीडियो में नए गोंडी भाषा के शब्दों के साथ में। तब तक के लिए आप सभी साथियों को मेरी ओर से सादर।